दोस्तों आपके कान न सिर्फ आपको δुनिया भरकी बातों से रूबुर्विक करवाते हैं बलके ये आपके व्यक्तित्व और यदि किसी व्यक्ति के कान जन्म से ही लंबे हूँ तो समुद्र शास्त्र के नुसार ऐसा व्यक्ति सुखी जीवन व्यतित करता है अधिक लंबे कान बुद्धी, वाणी में चतुर्ता और व्यवहार कुशलता का प्रत्तिक हैं ऐसा व्यक्ति धन्वान होता है ऐसे व्यक्ति आम तोर पर धन प्राप्ति के लिए संगर्ष करते हैं हालांकि इनके पास बुद्धी का कोई अभाव नहीं होता लेकिन अपने को व्यक्त करने में एक तरहें की हिचकी चाहट इनके अंदर देखी जाती है अत्यमत्य छोटे कानवाले रख्ती धनकू संचित करके रखते हैं और बेवजन के खर्चे करने से हमेशा वचते हैं बहुत मोटे कान नेत्यत्तो शम्ता का परतीक होते हैं समुत्र शास्तर के अनुसार यदि किसी इंसान के कानों की चोड़ाई सामाने से अधिक होती है तो ऐसे लोग सुख, सम्रिति, ऐसोरी की प्राप्ति करते हैं ऐसे जातक मौके पर चौका लगाने वाले बाने जाते हैं ऐसे जातक अपने परिश्रम के बल पर बहुत आगे बढ़ते हैं ऐसे लोग चाहे करियर की शुदवाद छोटे पत से करें लेकिन एक न एक दिन पुच्च पत पर ये अवश्य पहुंचते हैं ऐसे लोग किसी भी स्तिति में निराशा को अपने उपर हावी नहीं होने देते जिन व्यक्तियों के कान जन्म से कनपर्टी से चिपके वल होते हैं वह अपनी बुध्धी और कौशल के बल पर धन प्राप्ट करते हैं साथी ऐसे लोग परते कार्य में सफल्दा बने की युगति रखते हैं जिन लोगों के कान पर बाल होते हैं ऐसे व्यक्ति चतुर और व्यवहार पुशल होते हैं आमतोर पर धन संचित करने के लिए मेहनद भी ये खूब करते हैं बड़े-बड़े रोम युक्त कान देर घायों के भी परतीक माने जाते हैं जिन इस्तरियों के कामों पर केश होते हैं, ऐसी महलाओं के वेवाहिक जीवन में अने कटनाईयां आ सकते हैं समुद्र शास्तर के अमसार वेवाहिक जीवन में इने जीवन साथे के साथ धामन्यो बिखाने में संगष्ण करना पड़ सकता है हालांकि उम्र बढ़ने के साथ-साथ ये अपने जीमन को व्योस्दित करने का हुनर सीख जाती है तो दोस्तों अमीद करता हूँ कि आपको हमारे दोरा दीगी ये जानकारी पसंद आई होगी ऐसी ही रोचक जानकारीों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और देखते रहें नौभारत टाइम्स डाट कॉम नमस्कार